पर question number 9 में देखो क्या पूचा गया है 5 solution A, B, C, D and E when tested with universal indicator shows pH तो हमें यहाँ पर 5 solution दे रखें और 5ों का pH यहाँ पर अलग अलगा है जैसे कि यहाँ पर 4, 1, 11, 7 and 9 which solution तो यहाँ पर कौन सा solution हमें बताना है कि neutral है strongly alkaline है strongly acid या weekly acid यहाँ या weekly alkaline है arrange the pH value in the increasing order of hydrogen ion concentration तो हमें यहाँ przy increasing order में इनको लगाना है hydrogen ion concentration के हिसाब से तो बढ़ते हैं इसके solution की तरफ तो देखते हैं इसके solution में हमें क्या करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ इंक्रीजिंग ओडर में लगा लूगा hydrogen ion concentration के हिसाब से तो basic जो होगा उसमें सबसे का हमारे hydrogen ion concentration होगे जो कि basic हमारा क्या होगा सबसे ज़्यादा pH 11 होगा ठीक है उससे कम basic में उससे ज़्यादा hydrogen ion concentration होगे तो वो हमारा हो जाएगा pH 9 और ऐसी हमारा यहाँ पर series चलती रहेगी तो यहाँपर आजयगा pH 7 और इससे ज़्यादा हमारा hydrogen concentration किस में होता हमारा pH 4 में होता है जो कि अब कि अपर ऐसी में आगए? acidic category में आगया और सबसे ज़्यादा हमारा होता है pH 11 में ह attitudes pH 1 हो घ्क है अब यहाँ पर ph11 होगा hai हमारे यहां पर क्या होगा वह भी मैं बता देता हूं पीच नाइन होगा हो मतलcely talkin' हो सेवन की बहात हो रही है पी USB 27 की बात हो जैसे कि हमारा distilled water होता है, ठीक है? Distilled water हमारा क्या होता है? Neutral होता है, तो pH 7 हमारा क्या होगा? Neutral हो गया, अब यहाँ पर pH 4 की बात हो रही है, pH 4 जो होगा हमारा weekly acidic होगा, weekly क्या होगा हमारा? Acidic in nature होगा, तो हमारा लिख देता हूँ, weekly acidic होगा, और यहाँ पर last one जो हमारा pH 1 होगा यह हमारा strong होगा यह हमारा लिख देता हो यहाँ पर strongly strongly हमारा क्या होगा acidic होगा ठीक है अब हम यहाँ पर देखते हैं question number 10 में हमसे क्या पूछा गया है